अस्सलाम वालेकुम friends, welcome to at the rate सात सौ छियासी kitchen. आज मैं आप लोगों के साथ बिल्कुल डिफरेंट style में एक pasta की recipe शेयर करूंगी, जो झटपट 10 मिनट के अंदर बनके रेडी होगा। तो चलिए रेसिपी को स्टार्ट कर लेते हैं। यहाँ पर मैंने एक पतीले में पानी ले लिया है। एक कप मैंने pasta लिया था तो उससे तीन से चार गुना ज़्यादा मैंने पानी लिया है। पानी के अंदर एक चम्मच cooking ऑयल और हाफ चम्मच नमक डाल देंगे और इसको मिक्स कर लेंगे एक चम्मच से। पानी जितना ज़्यादा रहेगा उतना खिला खिला pasta बनेगा, तो कम पानी नहीं होनी चाहिए, भले ही ज़्यादा हो जाए। हाई फ्लेम पर पानी में अच्छे से उबाल आने देते हैं। पानी में अच्छे से उबाल आ गया है फ्रेंड्स, तो pasta को पानी के अंदर डाल देंगे और एक चम्मच से इसको अच्छे तरीके से चला लेंगे ताकि पानी के अंदर ये pasta बैठे ना। अब मीडियम फ्लेम पर इसको तीन से चार मिनट तक कुक करेंगे। तीन से चार मिनट कुक करने के बाद एकदम ये परफेक्ट कुक हो जाएगा। ओवर कुक बिल्कुल भी ना करें, नहीं तो pasta चिपचिपा सा बन जाएगा, खिला खिला बिल्कुल भी नहीं बनेगा। तो यहाँ पर मैंने चेक कर लिया है, तीन से चार मिनट कुक करने के बाद हमारा pasta एकदम परफेक्ट कुक हो गया है। तो अब इसको छान लेते हैं। एक छन्नी में मैंने pasta को छान लिया है। अब यहाँ पर एक चम्मच cooking ऑयल मैं डालूँगी। ऑयल डालने से pasta यहाँ पर एकदम बिल्कुल खिला खिला बनता है, चिपचिपा बिल्कुल भी नहीं होता है, एकदम अलग अलग बनेगा। आप लोग आगे बने रहिएगा वीडियो में। बहुत से लोगों को मैंने देखा है कि यहाँ पर पानी से वाश कर लेते हैं, तो पानी से बिल्कुल भी वाश नहीं करना चाहिए, उससे अलग ही टेस्ट हो जाता है। pasta का जो टेस्ट होता है ना वो निकल जाता है। तो यहाँ पर ऑयल डालकर अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इस तरीके से ज़रूर ट्राई कीजिएगा मेरे तरीके से, और कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा। कढ़ाई को गैस पर चढ़ा दिया है मैंने, एक चम्मच तेल डाल दिया है। तेल जब गर्म हो जाए तो दो से तीन लहसुन और दो हरी मिर्च को मैंने बारीक काट कर तेल के अंदर डाल दिया है। मीडियम फ्लेम पर इसको एक से दो बार चलाएंगे। एक से दो बार चलाने के बाद अब इसमें ऐड करेंगे एक मीडियम साइज़ के ऑनियन को चॉप करके यहाँ पर आ, मैंने डाला है फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं। अब इसको हल्का सा सौटे कर लेते हैं, ज़्यादा इसको फ्राई नहीं करना है। तो थोड़ा सा नरम हो गया है प्याज। अब ऐड करेंगे एक टमाटर। टमाटर बिल्कुल ऑप्शनल है, आप यहाँ पर टमाटर की जगह शिमला मिर्च, गाजर का भी यूज कर सकते हैं। आपको जो भी सब्ज़ी पसंद हो यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। इसको दो से तीन बार चलाएंगे। अब डालेंगे अंडा। एक अंडा मैंने इसमें ऐड किया है, आप चाहे तो दो या तीन अंडे भी ऐड कर सकते हैं, उससे और भी ज़्यादा टेस्टी लगेगा। मैंने एक ही अंडा ऐड किया है और इसको दो से तीन बार चलाएंगे। फ्लेम को मीडियम टू हाई करेंगे। अब डालेंगे आधा चम्मच हल्दी पाउडर और आधा चम्मच मैंने लाल मिर्च पाउडर डाला है। आप तीखा ज़्यादा पसंद करते हैं तो एक चम्मच ऐड कर लीजिएगा। नमक स्वाद के अनुसार डाल दिया है और एक चम्मच भरकर pasta मसाला मैंने यहाँ पर ऐड किया है। अब इन सभी चीज़ों को मीडियम टू हाई फ्लेम पर लगभग दो से तीन मिनट तक अच्छे से भून लेंगे ताकि अंडा अच्छे से सेट हो जाए।
तो आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने लगभग दो से तीन मिनट तक अच्छे तरीके से मीडियम टू हाई फ्लेम पर भून लिया है। अब यहाँ पर ऐड करेंगे pasta जो हमने उबाल कर रखा था। तो देखिए ये चिपक गया है। अब इसको एक से दो बार चलाया मैंने तो एकदम बिल्कुल अलग अलग हो गया। तो यही है ऑयल डालने का फ़ायदा और टेस्ट भी बिल्कुल बरकरार रहता है। pasta डालकर अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब डालेंगे एक चम्मच रेड चिली सॉस और एक चम्मच सोया सॉस, लास्ट में एक चम्मच टोमेटो केचप। इन तीनों को डालकर अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे। फ्लेम को यहाँ पर मीडियम टू हाई ही रखेंगे फ्रेंड्स और इसको लगभग दो से तीन मिनट तक भून लेंगे ताकि जो सॉस का कच्चापन है वो बिल्कुल भी ना रहे, वो निकल जाए। तो लगभग दो से तीन मिनट तक मैंने यहाँ पर मीडियम टू हाई फ्लेम पर अच्छे तरीके से pasta को भून लिया है फ्रेंड्स। अब ये बिल्कुल रेडी है सर्व के लिए। फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे और इसको एक बाउल में सर्व कर लेंगे। सभी का बनाने का अलग अलग तरीका होता है, एक बार मेरे तरीके से ट्राई कीजिए, यकीन मानिए बार बार ऐसे ही बनाना पसंद करेंगे। तो यहाँ पर मैं एक बाउल में निकाल देती हूँ और ये देखिए कितना खिला खिला सा pasta बना है, बिल्कुल भी चिपचिपा नहीं है। एक बार आप लोग भी ये सुपर टेस्टी अंडा pasta की रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिएगा और कमेंट करके मुझे बताइएगा कि कैसा लगा आप लोगों को। वीडियो पसंद आए तो एक लाइक और शेयर कर दीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी में, तब तक के लिए बाय बाय, अल्लाह हाफिज़, थैंक्स फॉर वॉचिंग।